Ram Mandir अयोध्या के बाद शांत नहीं बैठेगी विहिप, जाने 22 जनवरी के बाद काशी मथुरा को लेकर क्या है प्लान। विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद परांडे ने अमर उजाला से विशेष बातचीत में कहा कि हिंदू समाज ने अयोध्या, काशी और मथुरा के मंदिर को लेकर अपना संकल्प व्यक्त किया था। अयोध्या में Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही तीन में से एक संकल्प पूर्ण होने जा रहा है। अब हिंदू समाज अपने शेष मंदिरों के लिए प्रयास करेगा और उन्हें पूर्ण करेगा। अयोध्या में Ram Mandir प्राण प्रतिष्ठा समारोह की तैयारियां अंतिम चरणों में हैं। विश्व हिंदू परिषद और Shri Ram जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट पूरी तैयारियों में जुटे हैं। विश्व हिंदू परिषद के एजेंडे में अयोध्या का Ram Mandir ही नहीं, बल्कि इसके बाद भी बहुत कुछ है। विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद परांडे ने अमर उजाला से विशेष बातचीत में कहा कि हिंदू समाज ने अयोध्या, काशी और मथुरा के मंदिर को लेकर अपना संकल्प व्यक्त किया था। अयोध्या में Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही तीन में से एक संकल्प पूर्ण होने जा रहा है। अब हिंदू समाज अपने शेष मंदिरों के लिए प्रयास करेगा और उन्हें पूर्ण करेगा। सवाल, लंबे संघर्ष के बाद Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है। मंदिर निर्माण की इस संघर्ष यात्रा को आप किस रूप में देखते हैं? जवाब, हिंदू समाज करीब 500 वर्षों से इस मंदिर की लड़ाई लड़ रहा था। इसमें लाखों लोगों ने अपना बलिदान दिया। विश्व हिंदू परिषद पूज्य संतों के आदेश से इस आंदोलन के साथ जुड़ी। ये Shri Ram की ही कृपा थी कि हम सड़क से लेकर न्यायालय तक ये लड़ाई सफलतापूर्वक लड़ पाए। सुप्रीम कोर्ट ने ये भूमि हिंदुओं को सौंप दी। कोर्ट के आदेश से केंद्र सरकार ने एक ट्रस्ट का निर्माण किया। ट्रस्ट अब मंदिर का निर्माण कर रहा है। 22 जनवरी को पीएम नरेंद्र मोदी, संघ के सरसंघ चालक डॉक्टर मोहनराव भागवत और हजारों संतों के अलावा हर क्षेत्र के प्रतिष्ठित महानुभावों की मौजूदगी में प्राण प्रतिष्ठा का भव्य कार्यक्रम संपन्न होगा। 22 जनवरी का दिन सभी हिंदुओं के लिए अत्यंत हर्ष और सम्मान का दिन है। सवाल, 22 जनवरी का दिन भारत और विदेश में कैसे मनाए जाने की तैयारी है? जवाब, भारत के विभिन्न राज्यों के करीब पाँच लाख मंदिरों में एक ही दिन एक ही समय में पूजा अर्चना का कार्यक्रम संपन्न होगा। सभी मंदिरों में एक साथ आरती होगी। रात को शहरों के बाजारों और घरों में दीपावली मनाई जाएगी। ये दीपोत्सव इसलिए मनाया जा रहा है क्योंकि भगवान राम 500 वर्षों के बाद अपने घर में लौट रहे हैं।
भारत के अलावा अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, दुबई, अफ्रीका के कई देशों में भी ये दीपोत्सव मनाया जाएगा। करीब 55 देशों में ये कार्यक्रम मंदिरों में मनाया जाएगा। इन्हीं देशों के कई गणमान्य लोगों को भी आमंत्रित भी किया गया है। सवाल, जो कारसेवक शहीद हुए, उनके सम्मान या उन्हें याद करने के लिए विहिप क्या करने जा रही है? जवाब, मैं शहीद शब्द का उपयोग नहीं करूंगा। उनके लिए हुतात्मा या बलिदान शब्द ठीक रहेगा। प्राण प्रतिष्ठा के कार्यक्रम में बलिदानी कारसेवकों के परिवारों को भी बुलाया गया है। उनका इस कार्यक्रम में बहुत बड़ा योगदान है, उनका स्मरण भी यहाँ होगा। सवाल, विश्व हिंदू परिषद का बहुत बड़ा सपना 22 जनवरी को पूरा होने जा रहा है। इसके बाद विहिप की आगे क्या योजना रहेगी? जवाब, वर्ष 2024 विश्व हिंदू परिषद के लिए बहुत अहम है। पहला Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा और दूसरा विहिप की स्थापना के 60 वर्ष पूरे होने जा रहे हैं। हमारा संकल्प है कि आने वाले दिनों में हम लोग संगठन को करीब एक लाख स्थानों तक ले जाएंगे। विहिप के कामकाज की दृष्टि से हमने देश को 1100 जिलों में बांटा है। विहिप अभी 400 जिलों के कमजोर तबकों में स्वास्थ्य, शिक्षा और आर्थिक क्षेत्र में सुधार के लिए काम कर रहा है। हमारा संकल्प है कि आने वाले दिनों में हमारा ये कार्य 800 जिलों तक पहुंचे। हमारा तीसरा संकल्प है कि मंदिरों की सरकारी नियंत्रण से मुक्ति हो। इसके अलावा देश में गौहत्या रोकने के लिए केंद्रीय स्तर पर कानून का निर्माण हो। आने वाले दिनों में विहिप धर्मांतरण रोकने के लिए जनजागरण अभियान शुरू करेगी। साथ ही राष्ट्रीय स्तर और राज्य स्तर पर कानून बने इसके लिए भी प्रयास करेगी। सवाल, Ram Mandir निर्माण का लक्ष्य पूरा हो गया है, काशी मथुरा को लेकर क्या योजना है? जवाब, हिंदू समाज ने अयोध्या, काशी और मथुरा के मंदिरों को लेकर अपना संकल्प व्यक्त किया था। अयोध्या में Ram Mandir की प्राण प्रतिष्ठा के साथ ही तीन में से एक संकल्प पूर्ण होने जा रहा है। मुझे लगता है कि यह संकल्प जब 22 जनवरी को पूरा हो जाएगा तब हिंदू समाज अपने शेष मंदिरों के लिए प्रयास करेगा और उन्हें पूर्ण करेगा। सवाल, कई राजनीतिक दल प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम से किनारे करते हुए दिख रहे हैं। कांग्रेस ने आमंत्रण अस्वीकार कर दिया है। जवाब, कई राजनीतिक दल इस कार्यक्रम में आने से परहेज नहीं कर रहे, बल्कि राजनीति कर रहे हैं। आज ऐसे करोड़ों लोग हैं जो ये राह देख रहे हैं कि हमें Ram Mandir प्राण प्रतिष्ठा समारोह में शामिल होने का न्योता मिले, लेकिन ये हमारी मजबूरी है कि हम सभी को एक साथ नहीं बुला सकते हैं। इसलिए समाज के सभी वर्गों के गणमान्य लोगों को बुलाया जा रहा है। जिस निमंत्रण के लिए विश्व भर का हिंदू आस और नजर लगाए बैठा है।
ऐसे निमंत्रण को ये लोग अस्वीकार कर रहे हैं। ट्रस्ट ने सभी विचारधारा के लोगों को ध्यान में रखकर निमंत्रण दिया है। अब ये लोग नहीं आना चाहते हैं तो हम क्या कर सकते हैं। Ram Mandir का निमंत्रण अस्वीकार कर ये लोग बलिदान और संघर्ष करने वाले करोड़ों हिंदुओं का अपमान कर रहे हैं। सवाल, अयोध्या में मंदिर निर्माण का काम जारी है। अभी प्रथम चरण ही पूरा हुआ है। ऐसे में कई धर्माचार्य और शंकराचार्य सवाल उठा रहे हैं कि अधूरे मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा नहीं होनी चाहिए। जवाब, काशी के विद्वान पंडितों ने सभी शास्त्रों का अध्ययन करने के बाद ही तिथि और मुहूर्त का चयन किया है। इसमें कुछ भी गलत नहीं है। सोमनाथ के मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा भारत के पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी। उस दौरान भी मंदिर का काम पूरा नहीं हुआ था। शास्त्रों और लोक प्रथा के चलते भी यह स्थिति अनुकूल है। 150 से अधिक साधु संत इस कार्यक्रम में सहभागी हो रहे हैं। सवाल, कुछ शंकराचार्य की ओर से इस समारोह को लेकर कही गई कुछ बातें चर्चा में हैं। इसमें क्या सच्चाई है? जवाब, मैं केवल इतना ही कहूंगा कि कई शंकराचार्य ने इसका स्वागत किया है। हमने सभी को निमंत्रण भी दिया है। अब कौन आ रहा है, कौन नहीं, इसकी अभी जानकारी नहीं है। सवाल, पीएम के अलावा क्या राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को न्योता दिया गया है? क्या वे भी आएंगे? जवाब, हमने राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति को आमंत्रित किया है। वे बहुत ही खुश हैं। वे अभी सोच रहे हैं किस तिथि के दिन अयोध्या आएं। वे अयोध्या कब आएंगे इसकी सूचना अभी तक मिली नहीं है।